So hey guys, welcome to back my new video. तो कैसे हो आप लोग? I hope सब मस्त होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि 2023 खत्म होने वाला है और 2024 आने वाला है। तो इसी Happy New year के शुभ अवसर पर मैं आप लोगों को अपने फोटो से कुछ इस प्रकार का फोटो एडिट करना सिखाऊंगा। तो वीडियो को पूरे लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो गाइज फाइनली मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ गया हूं। तो सबसे पहले आप लोग को अपने मोबाइल फ़ोन में पिक्सल लैब एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद ओपन करना है। और ओपन करने के बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इमेज साइज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस वाले साइड में आप लोग को यहाँ पर 1850 टैप करना है, 1850। उसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है एंड उसके बाद प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और यहाँ से मैं एक Happy New year वाला बैकग्राउंड इमेज को ऐड कर रहा हूँ। तो बैकग्राउंड इमेज का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाला happy new year background image को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप लोग को सही वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर इस बैकग्राउंड इमेज के साइज को नीचे से खींच करके कुछ इस प्रकार से बढ़ाना है और पूरे फुल स्क्रीन में पूरे अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेना है, कुछ इस प्रकार से पूरे अच्छे तरीके से। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से बैकग्राउंड इमेज को लॉक कर देना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को फिर से एक बार इस पर क्लिक करना है एंड फिर से प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप अपना जिस भी फोटो को सेट करना चाहते हो उस वाले फोटो को ऐड कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों आप लोग को एक बात का ध्यान भी रखना होगा, आप अपना जिस भी फोटो को यहाँ पर ऐड कीजिएगा उस फोटो के बैकग्राउंड को पहले ही रिमूव करके रख लीजिएगा। बैकग्राउंड को अगर रिमूव करना नहीं आता है तो इस वीडियो को पूरे लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो के लास्ट में मैं आप लोग को बता दूंगा कि कैसे आप लोग अपने फोटो के बैकग्राउंड को बहुत आसानी से रिमूव कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को अपने फोटो के साइज को कुछ इस प्रकार से थोड़ा सा बढ़ाना है और थोड़ा सा बढ़ाने के बाद दोस्तों अपने फ़ोटो को पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पर साइड में एडजस्ट कर लेना है, इस वाले साइज में साइड में कुछ इस प्रकार से अपने हिसाब से। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोगों को फिर से एक बार इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपने फ़ोटो को भी यहाँ से लॉक कर देना है एंड फिर से एक बार इस पर क्लिक करना है, प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। और यहाँ पर मैं एक फ्लावर्स वाला पीएनजी इमेज को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाला फ्लावर्स पीएनजी इमेज को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ पर भी सही वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इस वाले फ्लावर्स पीएनजी इमेज को नीचे में यहाँ पर कुछ इस प्रकार से एडजस्ट करना है पूरे अच्छे तरीके से।
पूरे नीचे में। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को फिर से एक बार इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, इसको भी लॉक कर देना है एंड फिर से एक बार इस पर क्लिक करके यहाँ से आप लोग को प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और टेक्स्ट पर क्लिक कर देना है फर्स्ट नंबर वाले ऑप्शन पर। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को न्यू टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर डबल टैप करना है और यहाँ पर आप लोग को अपने नाम को लिख लेना है। आप जिस भी नाम को यहाँ पर लिखना चाहते हो उस नाम को, और यहाँ पर आप लोग को नाम के बीच में क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को दो नीचे वाले में कुमार को नीचे या फिर आप जो भी टाइटल लगाए हो उसको नीचे में रखना है और थोड़ा सा स्पेस स्पेस डाल करके इसको बीच में ला लेना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद आप लोग को ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आप लोग को ए वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और थोड़ा सा स्क्रॉल करके आगे आना है। आगे आने के बाद आप लोग को फॉन्ट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो फॉन्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आप लोग को जो भी फॉन्ट पसंद आता है उस वाले फॉन्ट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है अपने हिसाब से। उसके बाद आप लोग को ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर स्टाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और बी पर क्लिक करना है, बी पर। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ पर आप लोग को अपने नाम के साइज को अपने हिसाब से थोड़ा सा कम या फिर थोड़ा सा ज़्यादा कर लेना अपने हिसाब से। उसके बाद यहाँ पर आप लोग को अपने नाम को यहाँ पर रखना है साइड में कुछ इस प्रकार से। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से आप लोग को ऊपर से सही करना है। सही करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पर आप लोग को आगे आना है और स्ट्रोक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ से इसको इनेबल करना है और इनेबल करने के बाद यहाँ पर इसको टू परसेंट पर रखना है, टू परसेंट पर। उसके बाद यहाँ पर कलर में आप लोग को ब्लैक ही रहने देना है या फिर अगर आप दूसरा कलर भी चाहो तो यहाँ पर रख सकते हो अपने हिसाब से। यहाँ पर मैं ब्लैक रख देता हूँ। उसके बाद आप लोग को सही वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। सही वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद फोटो फाइनली बन करके तैयार हो चुका है। उसके बाद आप लोग को थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन, एक्सपोर्ट इमेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप लोग को कस्टम वाले ऑप्शन के सामने यहाँ पर टैप करना है और अल्ट्रा को सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद सेव टू गैलरी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों फाइनली आपका फोटो आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। उसके बाद आपने फोटो को आप जहां पर भी शेयर करना चाहो, जहां पर भी स्टोरी लगाना चाहो वहां पर शेयर कर सकते हो, स्टोरी लगा सकते हो। तो गाइज अपने फोटो के बैकग्राउंड को रिमूव करने के लिए आप लोगों को गूगल को ओपन करना है एंड सर्च बॉक्स में यहाँ पर सर्च करना है रिमूव बीजी। यहाँ पर आप लोग को सर्च करना है रिमूव बीजी। उसके बाद आप लोग को ऊपर में रिमूव बैकग्राउंड वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो रिमूव बैकग्राउंड पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आप लोग के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो अपलोड इमेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना जिस भी फोटो के बैकग्राउंड को रिमूव करना चाहते हो उस वाले फोटो को यहाँ पर आ, मतलब ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपके फोटो के बैकग्राउंड ऑटोमेटिक रिमूव हो जाएगा। उसके बाद नीचे से आप लोग को डाउनलोड कर लेना है।
तो गाइस I hope कि आप लोग को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट तो कर ही लीजिएगा, क्योंकि इस वाले चैनल पर इसी प्रकार से new new status video editing and YouTube tips related videos आता ही रहता है। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।